दोस्तों, आज हम लोग खजूर के बारे में बात करेंगे। खजूर को अंग्रेजी में डेट भी कहा जाता है। साल भर मिलने वाला ये फल बहुत ही मीठा और स्वादिष्ट होते हैं। 100 ग्राम खजूर में करीब 277 कैलोरी पाए जाते हैं। खजूर में कई प्रकार की मिनरल जैसे fibre, iron, calcium, potassium, magnesium, sulphur, phosphorus और कई प्रकार के विटामिन जैसे vitamin A, vitamin K, vitamin B six, thiamine, riboflavin, niacin और फोलेट पाए जाते हैं। इसी कारण इसके अनगिनत फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, अब चलो जानते हैं खजूर के फ़ायदे के बारे में। खजूर एनर्जी बूस्टर के रूप में काम करते हैं। खजूर में कई प्रकार की नेचुरल शुगर जैसे ग्लूकोज, सुक्रोज और फ्रुक्टोज पाए जाते हैं, जिससे इसके सेवन से आपका शरीर में तुरंत ऊर्जा का पैदा होती है। इसी कारण आप देखेंगे इस्लाम धर्म में मुस्लिम बरादरी के लोग रोज़ा रखते समय इफ्तारी में खजूर खाते हैं। खजूर दिमाग को मजबूत करने में मदद करती है। दोस्तों, खजूर में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जैसे डाइटरी फाइबर, नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट और फेनोलिक कंपाउंड, जो डिमेंशिया और अल्जाइमर जैसे बीमारी को रोकने में सक्षम होते हैं। दोस्तों, इस बीमारी के बारे में थोड़ा सा बताते हैं। उम्र के साथ साथ हमारे शरीर में सेल डेड होने लगती है, यानी सेल कम घटने लगती है। इससे हमारे भूलने की बीमारी या किसी चीज़ को याद कर पाना बेहद मुश्किल होता है। दोस्तों, खजूर एनीमिया जैसे बीमारी में मदद करती है। अगर हमारे शरीर में खून की कमी होती है तब एनीमिया जैसे बीमारी होते हैं। इससे सर चकराना, कमजोरी महसूस करना, थकान और सांस फूलने लगती है। खजूर में कई मिनरल जैसे आयरन की मात्रा ज़्यादा होने के वजह से खून की कमी को पूरा करने के साथ साथ शरीर में ऊर्जा भी पैदा करती है। खजूर हृदय रोग के लिए बेहद फ़ायदेमंद होते हैं। हृदय रोग के लिए जो चीज़ सबसे ख़तरनाक होती है वो है ट्राइग्लिसराइड और कोलेस्टेरॉल। शरीर में कोलेस्टेरॉल और ट्राइग्लिसराइड की मात्रा ज़्यादा होने के वजह से हृदय की धमनियाँ में ब्लॉकेज होने लगती है और खजूर खाने से ट्राइग्लिसराइड और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस दोनों कम होती है, जिससे लंबे समय तक हार्ट स्वस्थ रहते हैं। दोस्तों, Sexual health के लिए भी खजूर बेहद फ़ायदेमंद होते हैं। खजूर के जितने भी फ़ायदे हैं, ये फ़ायदे सबसे अहम माने जाते हैं, क्योंकि हमारे sexual disease में हम लोग ट्रीटमेंट कराने से झिझकते हैं। इसी कारण आप नेचुरल ट्रीटमेंट के तौर पर अगर आप खजूर खाते हैं तो खजूर में मौजूद तेल जैसे extradoil और flavonoid, जो स्पर्म काउंट को बढ़ाने के साथ साथ प्रीमेच्योर ejaculation और शीघ्रपतन जैसे बीमारी को रोकने में सक्षम होते हैं।
खजूर हड्डी को मजबूत बनाती है। खजूर में कई प्रकार की मिनरल जैसे कैल्शियम, पोटासियम, फास्फोरस हड्डी को मजबूत करने के साथ साथ ऑस्टियोपोरोसिस जैसे बीमारी में भी राहत देती है। दोस्तों, खजूर वजन बढ़ाने में मदद करता है। अगर आपका वजन कम है और आप बढ़ाना चाहते हैं तो ज़रूर खजूर का सेवन करें, क्योंकि खजूर में भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, मिनरल और विटामिन पाए जाते हैं, जो बेहद ही कम समय में आपका वजन बढ़ा सकता है। अच्छा, खजूर खाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? दोस्तों, खजूर आप दिन के किसी भी समय में खा सकते हैं, लेकिन खाते समय इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि अच्छे से धोकर इसको खाएं। सुबह को खाली पेट भी आप खजूर का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इससे दिन के शुरुआत में आपको ज़्यादा ऊर्जा मिलती है। Sexual health को अगर आप मजबूत करना चाहते हैं तो इसका सेवन आप रात में सोते समय करें। दूध के साथ खजूर का पेस्ट को मिलाकर पी लें, इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होती है। दोस्तों, अब चलो जानते हैं खजूर खाने का नुकसान के बारे में। ऐसे भी खजूर खाने का ज़्यादा कोई नुकसान नहीं है, लेकिन किसी किसी बीमारी में इसका सेवन नहीं करना चाहिए। जैसे अगर आप डायबिटीज़ जैसे बीमारी से जूझ रहे हैं तो इसका बिल्कुल ना सेवन करें, क्योंकि खजूर में बहुत ज़्यादा शुगर होने के वजह से आपकी ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकती है। इसके अलावा अगर आप अपना वज़न घटाना चाहते हैं तो भी खजूर ना खाएं। इससे क्या होता है, आपका वज़न घटने के बजाय बढ़ जाता है। किसी किसी व्यक्ति को खजूर से एलर्जी हो सकती है। अगर आपका भी ऐसा है, खजूर खाने से एलर्जी निकलती है तो बिल्कुल खजूर ना खाए। तो आज के लिए इजाज़त दे, धन्यवाद।